ओके then, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। मैं हूँ CA SANKALP KANSTIYA। स्वागत है आपका इस नए सेशन में गाइस। सो, आज जर्नी स्टार्ट कर रहे हैं अपन लोग फाइनली अपने चैप्टर्स के साथ, अपने कंटेंट के साथ। आप लोगों को जो बुक मिला है आज वो रियल सेंस में यूज होने वाला है। सो ऑब्वियसली बेसिक से, कॉन्सेप्ट से अपन लोग स्टार्ट करेंगे। मेरे वो फर्स्ट सेशन को याद करो, क्या बोला था मैंने? मैंने आपको बोला था कि मैं इस सब्जेक्ट को डिवाइड किया है चार फेजेस में, एंड आपको भी पढ़ाई वैसे ही करनी है। जितना आप लोग उसको इस तरह से वर्कआउट करके करोगे ना, that will be the best thing for you. And जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, फेज वन स्टार्ट होने वाला है एंड उसका फर्स्ट चैप्टर है mutual funds, and that is what we are going to start. तुम लोग कोई भी पिकअप कर लो पेपर, ठीक है। लास्ट एट अटेम्प्ट्स, तुम लोगों को खाली एक वेटेज बता देता हूं मैं। Last eight attempts, every single paper में म्यूचुअल फंड्स का क्वेश्चन बॉस आया ही आया है। सो आई होप इससे समझ में आ जाता है अपने को कि कितना इंपॉर्टेंट है ये chapter for sure. And in real life also guys, अगर तुम लोग ऑफ लेट इंडिया का ग्रोथ ट्रेजेक्टरी देखोगे ना, then in that case majority of the stock market that is rising is on account of Indian mutual funds. मैं आपको खाली एक टेक्निकल आइडिया देता हूं। जब मैं, अ, चार्टर्ड अकाउंटेंट बना था, obviously as a chartered accountant जब भी आप सीए बनोगे ना, एक अंदर से आवाज आएगी कि यार मेरे को भी स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करना है, बिकॉज आपने बड़े-बड़े नाम सुने होते हैं। हर्षद मेहता ने वन लाख करोड़ रुपीस कमाया, पांच हजार करोड़ का स्कैम किया, अ, Rakesh Jhunjhunwala has a wealth of twenty thousand, fifty thousand crore, Motilal Oswal के पास इतना पैसा है, so on and so forth. So see eventually it's a game of numbers, बराबर है। आप लोगों को अगर मैं पूछता हूं आप सीए क्यों कर रहे हो, तो एक बट ऑब्वियस आंसर होगा सर रिस्पेक्ट के लिए, बराबर है। बट ये रिस्पेक्ट कब तक चलेगा भाई? अगर मैं आपको बोलता हूं मैं लाइफ भर, लाइफ टाइम आपको पच्चीस हजार रुपया महीना दूंगा और सीए का डिग्री भी, तो चलेगा क्या? The answer is no. The second point is also very important, which is money. Boss, अपना सपना money money. So until and unless I am not earning, मेरे को वो डिग्री का फायदा नहीं है। So, uh, everybody wants to earn. तो जब मैं चार्टर्ड अकाउंटेंट बना था, मैं भी स्टॉक मार्केट को काफी ट्रैक करता था रेगुलर बेसिस पे। एंड तभी क्या था पता है क्या, एब्सोल्युटली क्लियर था कि अगर यूएसए का जो स्टॉक मार्केट है, which is Dow Jones, Nasdaq and all of that, अगर वो इंक्रीज हुआ तो इंडिया का भी मार्केट इंक्रीज होगा, वो गिरा तो इंडिया का भी मार्केट गिरेगा। We were super dependent on United States of America. क्यों पता है क्या? क्योंकि वहां का F I Is, foreign institutional investors, नाम सुना होगा, आगे इसको डिस्कस भी करेंगे, वो लोग जब इंडिया में पैसा डालेंगे ना, तब इंडिया का स्टॉक मार्केट बढ़ेगा। अगर वो एफआईआई का दिमाग खसका और वो बोलता है चल भाई मैं मेरा पैसा इधर से निकाल लेगा, तो ऑब्वियसली अगर पैसा वहाँ से विड्रॉ कर रहा है इंडिया के स्टॉक मार्केट से, तो इंडिया का स्टॉक मार्केट गिरेगा। देयर वाज अ पैटर्न। ये एफआईआई लोग को सी, ये जो एफआईआई है ना, फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर, जो basically they are from United States of America, तो वो लोग को है ना, जैन टू दिसंबर का वो लोग का ईयर एंडिंग होता है। तो दिसंबर में जब अपने को अपना क्लोजिंग बैलेंस शीट को क्लोज करना है, तो they usually withdraw the money to keep some surplus cash balance in their balance sheet. तो एक पैटर्न था कि बॉस नवंबर दिसंबर में इंडिया का मार्केट गिरेगा, फिर वापस फरवरी मार्च में वो लोग री इन्वेस्टिंग चालू करते थे, तो वापस मार्केट बढ़ेगा। We were very dependent on these people. But आज की तारीख में क्या हो गया पता है क्या? Public have realised that mutual fund सही है and actually it has worked. मैंने म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट किया है काफी सारा अमाउंट, कभी तुम लोग को मैं दिखाऊँगा कैसे ट्रेडिंग करना है एवरीथिंग। ये मुझे बाय द वे बताओ, क्या तुम लोग को इस चीज में भी इंटरेस्ट है? चलो ऑब्वियसली ये तो अपन करेंगे ही, साथ साथ में तुम लोग को, अ, स्टॉक मार्केट में ट्रेडिंग कैसे करते हैं, all of that also we will be keep on doing. जैसे अभी म्यूचुअल फंड्स है, तो म्यूचुअल फंड्स को रियल लाइफ में कैसे एनालाइज करना है पढ़ेंगे, जो क्वेश्चन एंड आंसर्स है वो तो करना ही है, उसके साथ साथ ये सब चीजें भी तुम लोग को मैं बीच बीच में बताते जाऊँगा। I am sure that is going to be even more fun. कहने का मतलब यह है कि अब पहले अगर टोटल इंडिया का पॉपुलेशन में से वन परसेंट इन्वेस्ट कर रहा है ना, अब ये वन परसेंट का हो गया है फाइव परसेंट, और ये जो फाइव परसेंट बढ़ा है ना, इसमें से मेजोरिटी पब्लिक पैसा डालता है म्यूचुअल फंड्स के थ्रू, ठीक है। सो म्यूचुअल फंड वालों के पास बहुत पैसा है अभी। तो अब अपन लोग का पहले जो डिपेंडेंसी था ना कि अपन लोग एफआईआई फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स के थ्रू ही इन्वेस्ट करेंगे, दैट हैज गॉन अवे। आज की तारीख में साला इंडिया का म्यूचुअल फंड इतना स्ट्रांग है ना कि it can rule the Indian stock market. So just telling you that कितना इंपॉर्टेंट है ये एस्पेक्ट अपनी स्टडीज में। अब अगर कल उठ के आपके पास कोई क्लाइंट आता है और बोलता है कि सर मेरे को कहीं पे इन्वेस्ट करना है, तो your first answer is going to be the first chapter of our subject and that is mutual fund. तो सर आईसीएआई के या कोई बुक में तो म्यूचुअल फंड्स फर्स्ट चैप्टर नहीं है, so we are not going by that, uh, trend. अपन लोग लॉजिकली जा रहे हैं, तुम लोग को ये सब एंड में कनेक्ट होगा कि हाँ सर अच्छा हुआ आपने म्यूचुअल फंड से स्टार्ट किया, फिर मैं क्यों पोर्टफोलियो पे गया, फिर मैं जो भी पढ़ाऊँगा that is all logically plan, you will understand everything at the right time. So ये मेरा फर्स्ट सेशन पे आप लोगों के साथ डिस्कस हुआ था कि भाई क्या आप लोगों का एक्सपेक्टेशंस होगा and everything, teach from the basics, formulas and all of that. फिर अपन लोग ने एक बुक्स का आइडिया ले लिया था। एंड then मैंने आपको बताया था this is how we are going to study. कोई भी कॉन्सेप्ट होगा ना, उसके पहले एक एग्जाम्पल्स आपके पास आ ही रहा होगा। जैसे ही वो एग्जाम्पल आपके पास आएगा रियल लाइफ वाला, आपको समझेगा अरे हाँ ये तो मेरे साथ भी होता है। And finally you will connect to the concept. And then फिर बाद में जो बुक के सम्स है वो तो सॉल्व करने ही है। पेपर पैटर्न अपना डिस्कस हुआ था। So this was what was discussed in the initial first day. फिर बाद में उसके लास्ट सेशन में मैंने डिस्कस किया था ग्लोबल फाइनेंशियल मार्केट्स। ये एक जनरल, अ, डिस्कशन था, inflation, interest rates and market related. इसके ऊपर ये वाला जो डिस्कशन है ना, जो आरबीआई गवर्नर वाला डिस्कशन है, इसके ऊपर मैं वापस आऊँगा, आज नहीं, शायद 50 लेक्चर के बाद। देखते हैं तुम लोगों को तब कितना याद रहता है, है ना? क्या बोलते हो, याद रहेगा? लॉजिक्स है ना, तो याद रहेगा ही रहेगा कि boss if you are the governor of RBI and अगर आपकी कंट्री में इन्फ्लेशन बढ़ रहा है तो आप क्या करोगे? आपका फर्स्ट काम होता है लिक्विडिटी को कंट्रोल करना, which can be done by increasing interest rates. एक बार इंटरेस्ट रेट इंक्रीज किया, बाद में बाकी सारी चीजें ऑटोमेटिकली कनेक्ट हो जाती है। एनीवेज, आ जाते हैं अब अपन लोग अपने मेन कॉन्सेप्ट और main chapter of the day के ऊपर। तो बात कुछ ऐसी है कि आज का कुछ एग्जाम्पल लेते हैं। आज का डेट से मैं एक एग्जाम्पल के थ्रू स्टार्ट करता हूँ। ऐसा सोचो कि आज है फर्स्ट ऑफ जनवरी, ठीक है, आज है फर्स्ट ऑफ जनवरी, और क्या आप लोगों को पता है आपका अटेम्प्ट है मई में, आपका अटेम्प्ट है मई में, ठीक है। अब मेरे को एक बात बताओ, अगर आपका अटेम्प्ट मई में है एंड फर्स्ट जनवरी है आज, आने वाले next four months what are you going to do? Boss life में सिर्फ एक ही काम बचेगा आपके पास, and that is what? Studies, studies, studies. मेरा भी अटेम्प्ट, फर्स्ट अटेम्प्ट जो ड्यू था ना, वो मैंने भी फर्स्ट, uh, CA Final का जो अटेम्प्ट दिया था वो मई में दिया था। तो बॉस लास्ट फोर मंथ्स तो यार इतना रिगरस स्टडीज किया है ना, मुझे याद नहीं है कि भाई, आ, मतलब सुबह का वो सूरज भी देखा होगा, इतना पूरा time you are just in your room and focusing hard to ensure कि यार एग्जाम कैसे भी करके क्लियर हो जाए, and if you can get good marks and if you can get a rank, nothing like it. तो बात कुछ ऐसी है कि अभी अगर मैं आप लोगों को बात करता हूँ, आज है फर्स्ट ऑफ जैन, आने वाले चार महीने पाँच महीने boss you are extremely busy, आपके पास तो टाइम ही नहीं है। और आप ही के जैसे एक लाख और स्टूडेंट्स हैं जिन लोगों के पास टाइम ही नहीं है, जो बोल रहे हैं बॉस हमारा तो अभी एग्जाम है, we are going to study very very hard for this. बोला सही है, एकदम एकदम अच्छी बात है, ठीक है। अब हुआ क्या पता है क्या, आप लोग ने आर्टिकलशिप किया है, आप लोग सब लोग आर्टिकलशिप कर रहे हो, अभी टू टू थ्री इयर्स का, टू टू एंड हाफ इयर्स का आर्टिकलशिप होता है। कहना इससे इस आर्टिकलशिप के पीरियड में थोड़ा तो पैसा आप लोग ने बचाया होगा, थोड़ा तो सेविंग्स किया होगा ना यार, थोड़ा थोड़ा ही किया होगा। मुझे पता है आर्टिकलशिप में बहुत ज्यादा पैसा नहीं मिलता है, बट थोड़ा थोड़ा करके तो सेविंग्स किया होगा। हो सकता है कोई कुछ लोगों ने एक दो साइड क्लाइंट्स भी बना लिए होंगे, है ना, है ना। तो अगर समझो आप लोग ने ऐसा कुछ किया है last two two and half years में, you have worked hard in your articleship, साथ में क्लासेस भी किया है एंड ऑल ऑफ दैट करके आप लोग ने थोड़ा सा अमाउंट बचा लिया है। मेरे को बोलो ना कितना अमाउंट बचाया रहेगा। चलो last two two and half months में आप लोग ने कितना अमाउंट बचाया रहेगा अप्रोक्सीमेटली, चलो बोल दो कुछ, कुछ भी एक, uh, number, maybe it could be fifty thousand, it could be sixty thousand, it could be one lakh, it could be ten thousand, anything, uh, which you feel you have saved. क्या लगता है? मैं बता दूं, मैंने जब आर्टिकलशिप किया था मेरा सेविंग्स था, मेरा, मेरा फर्स्ट ईयर का, uh, स्टाइपेंड था five thousand, then it was seven thousand, then it was ten thousand. Bombay में यूजुअली मिलता है उतना, तो एकदम श-, शॉक मत हो जाना। ओके, सो अपने पास एक रफ नंबर्स आना चालू हो गया है, दैट इज फिफ्टी थाउजेंड। ठीक है, I will take that number. So approximately rupees fifty thousand आप लोगों के पास सेव्ड है। ठीक है, मेरे पास फाइव थाउजेंड इंटू ट्वेल्व, सिक्सटी थाउजेंड, हमारे टाइम पे थ्री इयर्स का आर्टिकलशिप होता था। फिर बाद में seven thousand into twelve, eighty four thousand and approximately one lakh twenty thousand. तो total one, uh, one twenty plus eighty four plus sixty, approximately दो ढाई lakh, two, two and half lakh rupees मेरे पास था। उसमें से मैंने क्लासेस का फीस खुद पे किया था, प्लस ट्रैवलिंग, ईटिंग, ये सब कट करके मेरे पास अप्रोक्सीमेटली वो टाइम पे one two one point five lakh rupees बचा था। जस्ट एक आइडिया दे रहा हूँ। ओ पीयूष गुप्ता, पीयूष गुप्ता बोल रहा है सर मेरे पास तो बीस ही हजार रुपए बचा है। कोई बात नहीं बेटा, जिसके पास जो इच्छा। अब फिफ्टी थाउजेंड रुपीज आपके पास बचा है, दो ऑप्शन है आपके पास। एक, ये पचास हजार रुपया तिजोरी में पड़ा रहने दो, या फिर आपके पास जो आपका बैंक अकाउंट है उसके अंदर एफडी कर दो, या फिर आप इसको स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करो। What will you be more interested in? कहना इससे चलो ये तिजोरी या एफडी में रखा, तिजोरी में तो रख के कोई फायदा ही नहीं है क्योंकि ये पचास हजार रुपया फोर्टी फाइव थाउजेंड हो जाएगा। है कौन चोरी करके जाएगा पांच हजार रुपया? कोई चोरी करके नहीं जाएगा। But problem is that inflation की वजह से ये पचास हजार का वैल्यू कम हो जाएगा। अरे भाई मेरे को एक बात बताओ कि अगर मैं हंड्रेड रुपीज, मेरे पास नाइनटीन नाइनटी में हंड्रेड रुपीज था और आज समझो two thousand twenty five twenty six में मेरे पास हंड्रेड रुपीज है, क्या इसका सेम वैल्यू है क्या? द आंसर इज नो। भाई है हंड्रेड रुपीज ही सर दोनों, बट आज हंड्रेड रुपीज में वो चीजें आती है जो 1990 में 10 रुपए में मिलती थी यार, एकदम सस्ती। So 100 rupees has no value today as of now. वैसे ही कुछ यहाँ पे होगा कि अगर मैंने पैसा अपने पास ही रखा तो कोई मतलब नहीं है, inflation will eat that money. मैं, मेरा, मेरा वैल्यू 50,000 ही रहेगा, मतलब अमाउंट 50,000 ही रहेगा, बट उससे मैं जो परचेजिंग पावर है, जो मैं परचेज कर सकता हूँ चीजें, वो 50,000 रुपीज जितनी वर्थ नहीं रहेगी। सो ऑब्वियसली मैं तिजोरी में तो इन्वेस्ट नहीं करना चाहूँगा। अब मेरे पास ऑप्शन है कि मैं एफडी में डालूं या फिर स्टॉक मार्केट में डालूं, दोनों अच्छे ऑप्शन है। एफडी में अगर मैं डालता हूं तो मेरे को यहाँ पे फिक्स्ड रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलता है 6%, ठीक है। और दूसरा ऑप्शन है स्टॉक मार्केट। सपोज आपको मैं बोलता हूं कि बॉस ये 50,000 रुपीज आप मेरे पास इन्वेस्ट करो, मैं अप्रोक्सीमेटली आपको 12 टू 15% का रिटर्न लाके दूँगा। क्या करोगे आप लोग? आप बोलोगे सीधी सी बात है सर, कहां अपने को एफडी पे 6 टका मिल रहा था खाली, और अगर हम लोग आपको देंगे तो आप 12 से 15% रिटर्न लाके दे सकते हो। Absolutely yes. And if that happens, अब ध्यान से सुनना, से फॉर एग्जाम्पल एक मेरे पास स्टूडेंट आया जो बोलता है सर मैं आपको मेरा 50,000 रुपीज देने को रेडी हूं। मैं, वो मेरे को बोलेगा सर आप कहां पे इन्वेस्ट करोगे? मैं बोलेगा तू टेंशन ही मत ले, मैं सारी जगह पे इन्वेस्ट करूँगा। ऐसे ही मेरे पास दूसरा स्टूडेंट आता है, वो और एक स्टूडेंट को बोलता है, वो और एक स्टूडेंट को बोलता है, ऐसे करते करते मेरे पास टोटल 200 स्टूडेंट्स आ जाते हैं जो बोलते हैं सर हम लोग का तो मई में अटेम्प्ट है, अब ये 50,000 रुपीस को हम लोग तो कहीं पे इन्वेस्ट नहीं कर पाएँगे, ना हमारे पास टाइम है, ना हमारे पास कोई इतना स्टॉक मार्केट का नॉलेज है। सर क्यों ना आप ये 50,000 रुपीस हमारे बिहाफ पे इन्वेस्ट कर दो और इस पे से जो भी रिटर्न आएगा वो रिटर्न हम लोग को मई के एंड में शेयर कर देना। क्या बोलते हो, कैसा लगा ये आइडिया? समझ रहे हो तुम लोग? 50,000 आपके पास है, आपके पास है, आपके पास है, आपके पास है, ऐसे आपके बहुत सारे फ्रेंड्स हैं जो मई में अटेम्प्ट दे रहे हैं। से एक लाइब्रेरी है, उस लाइब्रेरी में काफी सारे स्टूडेंट्स हैं, एवरीबॉडी हैज 50,000 रुपीस, क्योंकि सब लोग का वही आर्टिकलशिप का जो स्टाइपेंड है वो सब लोग के पास बचा है। एंड ये 50,000 आप अभी कुछ नहीं कर पाओगे because you are going to be focused on your studies for the next 4 months. So अगर ऐसा सिनारियो है देन इन दैट केस ये 50,000 वेस्ट जाए, ऐसे ही पड़ा रहे या एफडी में जाए which is going to give you a very nominal return, क्यों ना ये पैसा अपन लोग संकल्प सर को दे दे। एंड संकल्प सर के पास अब कितना पैसा आ जाएगा, तो अगर मैं ये कैलकुलेशन करता हूँ, सो अपना थोड़ा कैलकुलेटर निकालो और मुझे बताओ। चलो मैं भी मेरा कैलकुलेटर निकाल के बताता हूँ आपको भाई टोटल कितना मनी आ जाएगा मेरे पास। यार 50,000 इंटू 200 करने के लिए अपने को कैलकुलेटर की जरूरत नहीं है एज सच। चलो सो अपने पास आ जाएगा से अप्रोक्सीमेटली 10 लाख रुपीस, मेरे पास आ जाएगा अप्रोक्सीमेटली 10 लाख रुपीस। ओ 1 crore rupees Vimal sir is saying, okay sir 1 crore rupees आ जाएगा।
100 lakh rupees is what I will have now. कौन? मिस्टर संकल्प। अब सुनो, अगर आपके पास खाली पचास हजार रुपया होता तो आप कहां, कहां पे इन्वेस्ट कर पाते? एक या दो जगह पे। अब ध्यान से सुनना, मिस्टर संकल्प के पास वन करोड़ रुपीस आ गया है, उसका खुद का नहीं है, मार्केट से ही जो उसके स्टूडेंट्स है उसी ने उसको वन करोड़ रुपीस दिया है। अब मिस्टर संकल्प क्या करेगा, इसको अलग-अलग जगह पे इन्वेस्ट कर देना चालू करेगा। थोड़ा सा पैसा वो इन्वेस्ट करेगा स्टॉक मार्केट में, थोड़ा सा पैसा वो इन्वेस्ट करेगा, से फॉर एग्जांपल मैंने इन्वेस्ट किया थोड़ा पैसा रियल एस्टेट में। अब पचास हजार रुपए आपके पास होते तो क्या आप रियल एस्टेट में इन्वेस्ट कर पाते? ऑब्वियसली नॉट। रियल एस्टेट मतलब लैंड और बिल्डिंग, वो तो मिनिमम दस बारह लाख पंद्रह लाख रुपया चाहिए उसके लिए, तो आप इन्वेस्ट कर ही नहीं पाते। अगर आपको पता भी हो ना, कई बार होता है ना, कुछ जगह होती है जो बहुत अच्छी होती है। फॉर एग्जाम्पल अभी अगर आप लोग इंडिया का बात करते हो, जैसे मुंबई है, बैंगलोर है, से अहमदाबाद है, वडोदरा है, these are the places which are rising big time in terms of real estate. मतलब आपको पता है कि बॉस अगर मैंने अहमदाबाद में इन्वेस्ट किया then in that case guaranteed, मतलब बढ़ने ही वाला है। Meet, Meet Thakkar is from Ahmedabad, let's ask Meet. Meet શું કહે છે ભાઈ, બરાબર છે ને આ વાત આપણી કે यार अगर मैं आज अहमदाबाद में इन्वेस्ट करता हूं तो चांसेस आर के within a few years, two to three years पूरा पैसा डबल हो जाए, because real estate market is going to rise big time in Ahmedabad. Gift City आ गया है, बहुत सारा पॉलिसीज आ रहा है, बराबर है। सो आई नो कि यार अहमदाबाद का रियल एस्टेट मार्केट बढ़ने वाला है, बट मैं इन्वेस्ट ही नहीं कर सकता क्योंकि मेरे पास खाली पचास हजार रुपया है, तो मैं कहां से इन्वेस्ट करूं पचास हजार रुपए में, तो मेरे को यार कुछ नहीं मिलने वाला है, बराबर है। क्योंकि मैं अपना मीत का ही एग्जांपल लेते, मीत बोलता है सर मेरे पास पचास हजार रुपया है, मेरे को पता है कि अहमदाबाद का रियल एस्टेट बढ़ने वाला है, बट मीत पचास हजार रुपए से कुछ नहीं कर सकता है। क्या मीत लोन लेके इन्वेस्ट करेगा? Obviously that is not sensible, क्योंकि अभी तो वो पढ़ रहा है, उसके पास लोन को रीपे करने का कैपेसिटी भी नहीं है। तो मीत ऐसे टाइम पे क्या करे बॉस? तो वो आएगा संकल्प के पास। ऐसे ही मीत जैसे और 200 स्टूडेंट्स आएंगे संकल्प के पास और बोलेंगे सर ये लो, अब आपके पास वन करोड़ रुपीस हो गया है। Now what Sankalp will do, Sankalp will invest say rupees twenty five lakh in the real estate. Okay okay, यहां पे नहीं रुकेगा, संकल्प के पास तो एक करोड़ रुपया है। Sankalp will invest, uh, stock market में। मीत बोलेगा कि सर मेरे को है ना स्टॉक मार्केट में भी बहुत पैसा कमाने का है सर। मैं बोला आजा भाई कोई टेंशन नहीं है। Sankalp miss rupees forty lakh stock market में इन्वेस्ट कर देगा। बट संकल्प को पता है भाई इतना भी यार रिस्क नहीं लेने का, इतना भी डेरिंग बाज नहीं बनने का, कभी कल उठ के कुछ हो गया तो बराबर है। तो संकल्प क्या करता है पता है क्या, डेट मार्केट में भी इन्वेस्ट करता है। से फॉर एग्जांपल फिक्स्ड डिपॉजिट में भी इन्वेस्ट करके लगता है से rupees thirty five lakh, rupees thirty five lakh. अब समझ में आया क्या हुआ?
40 प्लस 25 कितना होता है बेटा? 65 लाख प्लस 35 देखो कितना होता है, 100 लाख। एंड संकल्प के पास 100 लाख रुपीस ही था, बराबर है। अब हुआ क्या देखो, संकल्प ने जो 25 लाख रुपया इन्वेस्ट किया था ना, संकल्प ने जो 25 लाख रुपया इन्वेस्ट किया था ना रियल एस्टेट में, 5 महीने में इसके ऊपर 20% रिटर्न आया है। जी हाँ, हम लोग ने मस्त एक रियल एस्टेट में इन्वेस्ट किया और उसका भाव बढ़ गया। तो आज इसका वैल्यू कितना हो गया? Rupees 30 lakh. Am I right? Yes sir. Sankalp ने स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट किया, इसका ऊपर रिटर्न आया 25%, सर इसका वैल्यू हो गया 50 लाख। और ये हमारा एफडी है, एफडी हमारा एकदम शांत है, एफडी हमारा एकदम शांत है। इस पे से फॉर एग्जांपल 5% कुछ रिटर्न आता है, अप्रोक्सीमेटली ले लो कि ये हो गया रुपीज 40 लाख, एक अप्रोक्सीमेटली ले लो, चलो इसको 10% ले लेते हैं, तो ये होता है अप्रोक्सीमेटली 40 लाख रुपीज, ठीक है, 10 टू 12% यहां पे आया। अब टोटल पैसा संकल्प के पास कितना आया था? बोलो बोलो, चल चल, 100 लैक्स। और ये अब कितना हो गया है? कैन आई से 30 प्लस 50 80 प्लस 40 कितना? कैन आई से 1 करोड़ 20 लाख रुपीस हो गया अप्रोक्सीमेटली, राइट? सो ये जो 20% इंक्रीज हुआ है ना, ये देखो 1 करोड़ का 1 करोड़ 20 लाख हो गया, मतलब कहना इसे बैठा बैठा 20 लाख रुपीस इंक्रीज हो गया। बट क्या ये पैसा संकल्प का है क्या? आप मेरे को बताओ, क्या ये वन लाख वन करोड़ रुपीस संकल्प का है क्या? The answer is no. कहना इसे ये तो वो सारे बच्चों का है जिसने फिफ्टी फिफ्टी थाउजेंड रुपीस दिया था। अब वो लोग संकल्प के पास आएंगे और बोलेंगे सर हम लोग के 50,000 का क्या हुआ? मैं बोलूंगा आपको पता है ये जो पैसा हम लोग ने आपसे लिया था उसको इन्वेस्ट किया रियल एस्टेट में, स्टॉक मार्केट में, एफडीज में, थोड़ा सिक्योरिटी भी रखा है, ये सब इन्वेस्ट करके वो 1 करोड़ हो गया, 1 करोड़ 20 लाख। तो सर मेरा कितना शेयर बना? तो मैं उसको बोलूंगा भाई देख तूने 50,000 रुपीज इन्वेस्ट किया था, तेरे को 20% का रिटर्न तेरे को भी मिलेगा। भाई ओवरऑल मेरा फंड 20% से इंक्रीज हुआ है, अब तेरे अकाउंट में आ गया है 60,000 रुपीज। जस्ट इमेजिन आप लोग अपना घर पे बैठ के 5 महीना पढ़ाई कर रहे हो और पढ़ाई कर रहे हो, पढ़ाई कर रहे हो एंड 50,000 का हो जाता है 60,000 विच इज 10,000 रुपीज इंक्रीज। मैं एक बात स्टूडेंट्स को हमेशा बोलता हूं, CA Final का फर्स्ट अटेम्प्ट देने के बाद अगर आप गोवा नहीं गए तो आपने क्या CA Final का अटेम्प्ट दिया यार, मतलब जाना ही चाहिए आप लोगों को। कहां पे? गोवा। बट एग्जाम देने के बाद अभी से ऐसा इमेजिन करना मत चालू कर दो, अभी टाइम है, पढ़ाई करो, मेहनत करो, फिर जाने का है। तो आप लोग का एग्जाम खत्म हुआ है, अब आप लोग घर पे जाके बोलते हैं पापा मम्मी मुझे गोवा जाना है। मम्मी पापा बोलते हैं देख हम लोग तो कुछ पैसा नहीं देंगे। आप बोलते हो अरे पैसा देने का जरूरत भी नहीं है, मैंने खुद कमाया है, ये 10,000 रुपए से अपना फ्री हो जाएगा गोवा ट्रिप। कहने का मतलब जब आपके पास, देखो आप लोगों के पास जैन टू मई में क्या टाइम था? The answer is no. Stock market के आप लोगों के पास क्या नॉलेज है? The answer is no. तो जब इंसान के पास टाइम और नॉलेज ना हो, बट उसको लग रहा है कि यार मैं कैसे स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करके पैसा कमाऊं, ना मेरे पास टाइम है ना मेरे पास नॉलेज है। समझ रहे हो यार, ऐसे इंडिया में बहुत सारे लोग हैं जिनके पास ना टाइम है ना नॉलेज है, पर पैसा है। और राइट, तो वो पैसे को मैं कैसे इन्वेस्ट करूं और सरप्लस रिटर्न कमा लूं? And that gave rise to the concept of mutual funds. Mutual funds का डेफिनेशन सुनोगे क्या है? Pooling of money of public and investing it at appropriate places to earn a return which will be given back to the investors of mutual funds. ये जब अगर खाली ऐसा डेफिनेशन सुनोगे तो लगे हाइला कोई बहुत हाईफाई चीज है, बट क्या अभी आप लोग ये एग्जाम्पल से कनेक्ट कर पा रहे हो कि म्यूचुअल फंड क्या करता है? Let me tell you exactly this is what happens in mutual funds. Exactly this. Obviously इसके अंदर चीजें एडवांस लेवल पे आती जाएगी, बट अगर एक बेसिक लेवल पे अंडरस्टैंडिंग मेरे को लेना है ना, तो उसका यही अंडरस्टैंडिंग है। अगर आपके पास सरप्लस मनी है, जो कि होने ही वाला है, अभी आप लोग बहुत जल्द सीए बन जाओगे। जब आप आज पांच हजार रुपए का स्टाइपेंड कमा रहे हो तो आप लोग थोड़ा बहुत सरप्लस मनी बचा पा रहे हो। जस्ट इमेजिन जब आप चार्टर्ड अकाउंटेंट या कोई प्रोफेशनल बन जाओगे, सीएमए बन जाओगे, आपके पास आएगा महीने का एक लाख रुपया मिनिमम टू स्टार्ट विद। मैं तो बोलता हूं उससे भी ज्यादा आए, एक लाख रुपए पर मंथ आएगा। घर वालों को पच्चीस हजार रुपया दे दिया, खुद के ऊपर पच्चीस हजार का खर्चा किया, तो भी महीने का पचास हजार रुपया बचेगा। क्या करिएगा आप इस धनराशि का? आप करना चाहेंगे इसको इन्वेस्ट। क्यों इन्वेस्ट करना चाहेंगे? So that I can get a lot of returns. But समझो आपके पास, देखो हो सकता है कि आप जब सीए बन जाएंगे, जब आप प्रोफेशनल बन जाएंगे, तब आप लोगों के पास बहुत सारा नॉलेज होगा स्टॉक मार्केट का, but obviously you will be busy with your practice, job, कुछ ना कुछ में बिजी होगे, हो सकता है आपके पास टाइम ना हो, या वाइसे वर्सा हो सकता है आज अभी से फॉर एग्जांपल आर्टिकलशिप आप लोगों का कंप्लीट हो गया, एग्जाम दे दिया, उसके बाद आप लोग फ्री है, हो सकता है आपके पास टाइम है बट उतना नॉलेज नहीं है। अगर ऐसा सिचुएशन है, then in that case you will try to find somebody who has time, who has knowledge, जो आपके लिए इन्वेस्ट करेगा और रिटर्न्स लाके देगा। एंड गाइस उसी को एक सिंपल भाषा में, सिंपल लैंग्वेज में बोलते हैं, जी हाँ, म्यूचुअल फंड्स। सही है। क्या समझ में आया आप लोगों को कैसे इन्वेंट हुआ, कैसे डिस्कवर हुआ ये concept of mutual fund, actually कहां पे ये डिस्कवर हुआ था ना, वो भी तुम लोगों के साथ मैं बताऊंगा, and it will be fun, I am sure. देखो म्यूचुअल फंड्स अभी आज की तारीख में इतना कॉमन हो गया है कि अपने को पता, आइडिया है थोड़ा बहुत कि क्या होता है क्या नहीं, बट इसका अगर आप लोगों को बेस अंडरस्टैंडिंग समझना है ना, this is how it started. अब आप बोलेंगे तो सर ये जो म्यूचुअल फंड्स का पैसा मैनेज कर रहा है सर, उसको भी तो कुछ रिटर्न देना पड़ेगा ना। एग्जैक्टली। तो ये जो, ये जो आप लोग ने सरप्लस दिया, सरप्लस के ऊपर रिटर्न मिला, ये जो रिटर्न म्यूचुअल फंड्स ने दिया है ना, ये किसकी वजह से दिया है? Because there was a professional fund manager. भाई साहब आपने ये पैसा संकल्प को दिया है, संकल्प प्रोफेशनली आपके फंड को मैनेज कर रहा है, और उस फंड में से जो उसको रिटर्न आया है, आपको कितना रिटर्न आया सर? दस हजार रुपए का आपको प्रॉफिट आया ना, काइंड ऑफ अपनी लैंग्वेज में बोले तो दस हजार रुपए का प्रॉफिट आया, या नो प्रॉब्लम, दस हजार रुपए का मेरे को प्रॉफिट आया। ये दस हजार रुपए में से संकल्प बोलेगा भाई मेरे को भी तो थोड़ा फंड मैनेजमेंट एक्सपेंसेस दे दे, जैसे कि आप अभी मुझे पढ़ाने का फीस दे रहे हो, वैसे ही मैं बोलूंगा फंड मैनेज कर रहा हूं सर, मुझे भी तो कुछ फीस दे दो, आप मेरे को मेरा फंड मैनेज का फीस दे दोगे से वन थाउजेंड रुपीज फॉर एग्जाम्पल, तो भी आपके पास नेट नाइन थाउजेंड रुपीज बच रहा है। And that is what happens in mutual funds. जी हाँ, क्या बोलता है पब्लिक, समझ में आया कैसे म्यूचुअल फंड का सिस्टम वर्कआउट होता है? प्रैक्टिकली दिस एकदम बेसिक लेवल पे अगर मैं बोलूं ना, दिस इज व्हाट हैपेंस। आप बोलेंगे सर क्यों कोई इन्वेस्ट करेगा म्यूचुअल फंड में? क्योंकि म्यूचुअल फंड इन्वेस्ट करके आपको रिटर्न लाके देगा। एक प्रोफेशनल बंदा बैठा है वहां पे पूरा टीम लेके, जो खाली फंड्स मैनेज करता है, जिसका काम ही यही है दिन रात, उसके पास टाइम भी इसी चीज के लिए है, उसके पास नॉलेज भी इसी चीज का है। क्या आपके पास आज की तारीख में टाइम है? क्या आपके पास नॉलेज है? नहीं। कभी फ्यूचर में नॉलेज भी आ जाएगा पर टाइम तो नहीं रहेगा, because we will be so busy in our own jobs और इन आवर ओन प्रैक्टिस। समझ में आया बच्चा? ओ इवन प्रीत बोल रही है अभी ज्वाइन हुई मैं, कोई बात नहीं इवन प्रीत, मैं वापस से जब इसको, अ, रिवाइज करवाऊंगा तब तेरे को कनेक्ट हो जाएगा, टेंशन लेने की बात नहीं है। मैंने अभी बेसिक बताया इवन प्रीत के क्या एग्जैक्टली होता है म्यूचुअल फंड्स का system. This is where mutual fund system works. अब सुनना इसका डेफिनेशन, इसका डेफिनेशन कैसे डिराइव किया। तो चलो इवन प्रीत अभी ज्वाइन हुई है, उसके लिए मैं थोड़ा सा एक आइडिया दे देता हूं। सो इवन प्रीत हुआ क्या पता है क्या, अभी बहुत सारे स्टूडेंट्स का एग्जाम है, तो वो लोग को फिफ्टी थाउजेंड रुपीज सरप्लस पड़ा है। वो लोग सोच रहे हैं सर हम लोग ये पैसा कहां पे इन्वेस्ट करें, तो वो लोग मेरे पास आए। ऐसे एक नहीं दो नहीं, मेरे पास टू हंड्रेड स्टूडेंट्स आए और सब लोग ने मुझे से पचास हजार रुपया दे दिया, मेरे पास एक करोड़ रुपया आ गया। ये एक करोड़ रुपया लेके मैं भाग जाऊंगा क्या रे? नहीं रे सर, ये एक करोड़ का मैं क्या करने वाला हूं, इन्वेस्ट करने वाला हूं। कहां पे? आपके लिए।
ऐसी जगह पे जहां से बेटर रिटर्न्स आ सकता है देन अ टिपिकल एफडी। एफडी में कौन इन्वेस्ट करेगा? आप बोलोगे सर ये तो कितना रिस्की है, है बट साथ में मैंने देखो एक रिस्क फ्री को भी लिया है, डेट मार्केट में भी किया है कि भाई थोड़ा पैसा सिक्योर्ड भी रहे, स्टॉक मार्केट भी है, रियल एस्टेट भी है, और मैं तो प्रोफेशनल आदमी हूं ना, मैं सोच समझ के फंड्स में इन्वेस्ट करूंगा, ऐसे हवा में कहीं पे भी थोड़ी ना इन्वेस्ट कर दूंगा यार, है कि नहीं, है कि नहीं? यस सर। सो होता क्या है यहाँ पे, ये 200 स्टूडेंट्स, कहना इसे ये जनरल पब्लिक है। जब ये जनरल पब्लिक के पास सरप्लस मनी आ जाता है, कहना इसे ये 50,000 आपका सरप्लस मनी है बेटा। जब ये जनरल पब्लिक के पास सरप्लस मनी आ जाता है और ये सरप्लस मनी का वो क्या करे उसको नहीं पता है, तो वो पकड़ता है एक प्रोफेशनल को। ये प्रोफेशनल क्या करता है पता है? Pooling of the surplus money, ऊपर का जो पैसा है ना पूलिंग करता है उसको। पूलिंग मतलब पैसा जमा करना, pooling of money, pooling of money मतलब पैसा जमा करना, पैसा जमा करना, बराबर है। तो मैं क्या करूंगा, पूलिंग ऑफ मनी करूंगा, पैसा जमा करूंगा। ये पैसा मेरा नहीं है, ये पैसा जनरल पब्लिक का ही है। इधर लिख देता हूं मैं boss, this all is being done on behalf of public, on behalf of public. फिर ये म्यूचुअल फंड मैनेजर उसको इन्वेस्ट करेगा एंड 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 क्या करेगा ये म्यूचुअल फंड मैनेजर उसको इन्वेस्ट करेगा, इन्वेस्ट करके रिटर्न लाएगा। इस रिटर्न के बदले में अपन उसको थोड़ा फीस दे देंगे एंड फाइनली मेरे पास जो बचेगा वो मेरा नेट मनी बच जाएगा। क्या आपको ये पूरा का पूरा साइकिल समझ में आया एवरीबॉडी? अब ये जो बंदा है सर ये कहां पे इन्वेस्ट करेगा? ये कहीं पे भी इन्वेस्ट कर सकता है। इसको इन्वेस्ट करने के लिए हम लोग ने खुला छूट दिया है, भाई तू शेयर मार्केट में भी डाल, भाई तू रियल एस्टेट में भी डाल, भाई तू गोल्ड में भी डाल। आजकल गोल्ड तो देखो, देखो याद रखना, जब भी दुनिया में वॉर होगा ना तभी पब्लिक गोल्ड में ही इन्वेस्ट करेगा। कहीं पे भी वर्ल्ड ओवर अगर एक छोटा सा भी वॉर का न्यूज आया ना तो there will always always be rise in the gold prices. ऐसा क्यों सर? बिकॉज गोल्ड एक सिक्योर्ड इंस्ट्रूमेंट है, ठीक है। अगर आप इक्विटी मार्केट में कहीं पे भी इन्वेस्ट करने जाओ किसी भी कंट्री के, और समझो आपकी कंट्री में भी वॉर अगर चालू हो गया, देन इन दैट केस हो सकता है आपका कंट्री का जो मार्केट है वो गिर जाए। But gold is a universal language, gold universally acceptable है एंड देयरफॉर उसका प्राइसेस इतना इंक्रीज होता है।
बट बता रहा हूँ, खाली आप लोगों को एक आइडिया दे रहा हूँ। सो यहाँ पे अपन उसको बोलेंगे भाई ए प्रोफेशनल मैनेजर तू शेयर मार्केट में भी डाल, तू रियल एस्टेट में भी डाल, भाई तू गोल्ड में भी डाल, भाई तू बॉन्ड्स में भी डाल, भाई तू करेंसी में भी डाल, अरे दुनिया भर का ऑप्शन से इन्वेस्ट करने के लिए वही तो ये चैप्टर, वही तो ये सब्जेक्ट अपने को बताने वाला है, और वो करके अपने पास बहुत सारा पैसा आ जाएगा। And we will finally say that yes mutual fund सही है। समझ में आया आप लोगों को म्यूचुअल फंड करता क्या है? एवरीबॉडी राइट, गॉट इट। अब, अब, अब इसको मैं प्रोफेशनली अगर लिखवाऊं, ठीक है, वो सब मैं लिखवाऊंगा, आप लोगों को टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, बट मेरा एक खाली सजेशन है, ये भी एक बार लिख लो ऐसे ही थोड़ा रफली। क्यों पता है क्या, ये सब जो मेरे एग्जाम्पल्स है ना, ये आप लोगों को जिंदगी भर याद रहेंगे, जिंदगी भर आपको याद रहेगा। अच्छा, जब म्यूचुअल फंड रिवाइज करने बैठोगे ना आज से छह महीने बाद या जब भी, तब आप लोग कोई एग्जाम्पल याद आएगा, अच्छा हाँ, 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 मैंने सर को पैसा दिया था जब मैं जैन टू मई में पढ़ रहा था, फिर पढ़ाई के बाद सर ने रिटर्न दिया, उससे मेरा गोवा का ट्रिप फ्री हो गया। आह, चलो एक बार ये ऐसे रफ वाला ड्राफ्ट वाला भी लिख लो, फिर प्रोफेशनली भी लिखवाऊंगा कैसे पूलिंग ऑफ मनी वाला जो टिपिकल वो है। और बाकी अपने पास ऑथर्ड बुक तो है ही, वहां पे तो एक एक चीज दिया ही है, तो अपने को टेंशन है ही नहीं। सर हम लोग ने साथ साथ में ही लिख लिया है, ग्रेट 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 ग्रेट, तो अच्छी बात है अगर तुम लोग ने साथ साथ में लिख लिया है तो दैट्स ग्रेट, ठीक है। ये वाला भी चीज एक बार लिख लो, दो मिनट दे रहा हूं, and then we will take things forward. Yes, ठीक है, चलो <clears throat> ओके। अच्छा बाय द वे, ये जो भी मैं लिखवा रहा हूं, all of these notes will be uploaded in the Google Drive guys, तो प्लीज वहां से ले लो। ओके सर, यूजुअली आप जो ये लेक्चर्स डाल रहे हो लाइव वालों का ये क्वेश्चन हो सकता है कि सर ये रिकॉर्डिंग्स कब तक अपलोड हो जाएगी। सो सैटरडे एंड संडे का मंडे को होगा, एंड मंडे टू फ्राइडे अगर है तो on the same day approximately by four और फाइव पी एम, ठीक है, यस। चलो अब कहां पे ये हुआ था रियल लाइफ में, ये मैं आप लोगों को एक बार बताता हूं।
ये रियल में म्यूचुअल फंड्स का स्टोरी है 1774 का। अब अगर ये एग्जाम ओरिएंटेड या फास्ट ट्रैक बैच होता तो मेरे पास ये लिबर्टी नहीं है आप लोगों को थोड़ा हिस्ट्री देने का, बैकड्रॉप देने का, बट अभी we have time and we can invest a little time in understanding what it is, ठीक है। सो यूजुअली जो फास्ट ट्रैक के स्टूडेंट्स होते हैं बोलते हैं कि भाई वो लोग का कैसा होता है, एग्जाम एक महीने में दो महीने में ड्यू है, तीन महीने में ड्यू है, या फिर एग्जाम दिया पास नहीं हो पाए तो स्टूडेंट बोलता है सर सीधा आ जाओ, पढ़ा कॉन्सेप्ट पढ़ा के कर दो। बट व्हाट हैपेंस इज कि जब आप अब पढ़ रहे हो, you have time, you have से छह महीना आपके एग्जाम को बाकी है अभी भी, या शायद, अ, उतना ही अप्रोक्सीमेटली, तो let's try and understand a bit of history also कि कैसे ये चीजें डेवलप हुई है, कहां से आया ये आइडिया, किसको आया, क्या संकल्प सर को ये आइडिया आया था कि ऐसा करते हैं और एक करोड़ रुपया आ जाएगा और वो अपन लोग बीएफ पे इन्वेस्ट करेंगे, फिर संकल्प सर को थोड़ा फीस दे देंगे, क्या ये संकल्प सर का आइडिया है? नहीं, ये आइडिया आया था 1774 में नेदरलैंड्स की एक जगह पे। नेदरलैंड्स सुना है तुम लोग ने? यूरोप में एम्स्टर्डम, नेदरलैंड्स, हाँ, तो यूरोप में एक जगह है, वहां पे एक बंदा था वी के, नहीं विराट कोहली नहीं, वैन कैटविच, ठीक है। इस बंदे ने ये सिस्टम स्टार्ट किया। हुआ क्या पता है क्या, नेदरलैंड्स में 1774 में लोगों के पास मनी आने लगा इन वॉट एवर फॉर्म्स। पब्लिक ने बोला क्या करें इस, इस मनी का, ये तो ऐसे ही पड़ा रहेगा, कुछ नहीं होगा। वो टाइम पे सोचो वैन कैटविच ने आइडिया लगाया, he actually collected money on behalf of people. ध्यान से सुनना मेरी सारी बातों को, तुम लोगों को लगेगा सर हिस्ट्री ज्योग्राफी पढ़ा रहे हैं, इतना दूर का 1774 का पढ़ाने का क्या जरूरत है, है क्योंकि यहां से मैं और एक कॉन्सेप्ट कनेक्ट करने वाला हूं, तो एक एक चीज का ध्यान रखे भाई हो, तो आप लोगों को पता है। अब आप लोगों को पता चल गया म्यूचुअल फंड करता क्या है। Everybody is clear now that what exactly system the mutual fund follows. अब कहां से क्या स्टार्ट हुआ था और क्या-क्या टर्म्स आए वो मैं धीरे-धीरे बताते जाऊंगा। तो ये हमारा जो भाई है Van Ketwich, he collected money on behalf of public, on behalf of people, वो पैसा कलेक्ट करने लगा और ये पैसे को क्या करने लगा, वो इन्वेस्ट करने लगा वो लोग के बिहाफ पे। उसने अच्छा रिटर्न्स भी लाके दिया और पब्लिक को बोला देखो ये रिटर्न्स तो आप लोगों का ही है, पूरा रिटर्न्स उसने दे भी दिया, बट उसने बोला कि यार थोड़ा सा शेयर मेरे को दे दो, जो आज की तारीख में अपन लोग म्यूचुअल फंड की लैंग्वेज में बोलते हैं प्रोफेशनल फीस। म्यूचुअल फंड की लैंग्वेज में जिसको अपन लोग बोलते हैं प्रोफेशनल फीस। अब ये रियल वे में स्ट्रक्चर कैसे हुआ था वो मैं तुम लोगों को बताने जा रहा हूं, ध्यान से सुनना। वैन कैटविच हमारा वीके, जिसने नेदरलैंड्स में ये चीज स्टार्ट की थी, फर्स्ट जैन को ये हीरो ने अनाउंस किया, सुनो सुनो दुनिया के लोगों, मेरा नाम है मिस्टर गोगो। सो फर्स्ट जैन को उसने ये अनाउंसमेंट किया और उसने बोला कि आप लोगों के पास if anybody everybody has surplus funds then you can invest in VK mutual fund. VK is Van Ketwich. Sir नाम याद रखना है जरा भी नहीं, ठीक है, सुनना ध्यान से। उसने बोला कि अगर आपको इन्वेस्ट करना है तो आप यहां पे इन्वेस्ट कर सकते हैं from first Jan to tenth of Jan. इसके बाद अगर आपको इन्वेस्ट करना है तो आप नहीं इन्वेस्ट कर पाओगे, limited period offer only. So you can invest in my this only from first Jan to tenth Jan. बहुत सारा पब्लिक आया उसके पास, पब्लिक ने सीधा उसको बोला कि ये ले मेरी तरफ से तेरे को दो लाख रुपया, please are you, are you listening? Yes, मेरी तरफ से तेरे को, तेरे को मेरी तरफ से दो लाख रुपया, बीस हजार रुपया, चलो हमारी तरफ से आपको ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज। तो अब ध्यान से सुनना, मेरे पास ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज है, ठीक है, मैं ये ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज लेके, ऐसा सोचो आप वैन कैटविच हो, मैंने आपको ये ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज दे दिया। अब क्या रिकॉर्ड है आपके पास कि मैंने आपको ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज दिया? कोई रिकॉर्ड तो है नहीं। आप बोलोगे सर बैंक ट्रांसफर किया है तो बैंक में वो रिफ्लेक्ट हो रहा है, चलो माना कि बैंक ट्रांसफर किया है, रिफ्लेक्ट हो रहा है, बट मुझे क्लैरिटी तो हो कि भाई मैंने इतना इन्वेस्ट किया है, इतना मेरे को रिटर्न मिलने वाला है। तो उसके लिए वैन कैटविच ने एक बहुत सही दिमाग लगाया। उसने बोला कि मैं क्या करूंगा, आपको for every rupees that you are paying मैं आपको मेरे कंपनी के यूनिट्स दूंगा। मालूम है अपन लोग शेयर्स देते हैं, यहां पे वीके भाई साहब ने बोला मैं शेयर्स नहीं दूंगा, मैं आपको दूंगा something called as a unit. तो उसने बोला कि एक यूनिट का, एक यूनिट का दस रुपया है, आपने बीस हजार रुपए दिए, आपको मेरे को बताना है वैन कैटविच आपको कितने यूनिट्स देगा। अरे बोलो बोलो, चल चल, वैन कैटविच आपको कितने यूनिट्स देगा अगर आप बीस हजार रुपए आपने दिए उसको। एक यूनिट का वैन कैटविच बोलता है दस रुपया है। यस, आपको ये कि-, हाँ, can I say two thousand units, and this is what really happened. Two thousand units is what Van Ketwich gave to me. ऐसे ही कोई अगर उसके पास आया और बोला सर मेरे पास तो फाइव थाउजेंड रुपीज ही है, तो वो फाइव थाउजेंड रुपीज भी पे कर सकता है। अगर उसने फाइव थाउजेंड रुपीज पे किया तो उसको एब्सोल्युटली करेक्ट, सो उसको फाइव हंड्रेड यूनिट्स मिल जाएगा। समझ रहे हो तुम लोग?
Benefit of mutual fund is आपके पास कम से कम पैसा हो ना तो भी आप इन्वेस्ट कर सकते हो। भाई दस रुपया होगा ना तो भी तुम म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट कर सकते हो, बोल के कि सर मेरे को एक ही यूनिट दे दो, एंड रियल लाइफ में भी दिस इज एप्लीकेबल। इसके लिए बोलते हैं mutual fund is the best investment. Why? Because छोटे से छोटा गरीब आदमी से लेकर बड़े से बड़ा अमीर आदमी, जिसकी जो इच्छा, जिसकी जो श्रद्धा, जिसका जो पैसा, वो उतना इन्वेस्ट कर सकता है यहाँ पे। So if you have 2000 rupees, well and good, you will get 200 units. मेरे पास 20,000 रुपया था, मेरे को 2000 यूनिट्स मिल गया, बराबर। तो अब मेरे पास 2000 यूनिट्स आ चुका है, सामने वाले को मैंने 20,000 रुपीस दे दिया है। क्या आप लोगों को ये पूरा का पूरा सिस्टम समझ में आ गया क्या? बराबर है। ऐसे ही 20,000 रुपीस मेरे को से फॉर एग्जाम्पल द जो वीके है उसको से फॉर एग्जाम्पल 50 लोगों ने दिए, 50 पीपल हैव गिवन, तो बहुत ज्यादा हो जाएगा, कितना हो जाएगा, 50 पीपल हैव गिवन, तो कहना है इसे हमारे वैन कैटविच के पास टोटल कितना पैसा आ जाएगा, रुपीस 10 लाख। वैन कैटविच बोलता है कि सुनो, ये जो पैसा आया है ना, इसका एक टका, इसका एक टका मेरे को मेरा प्रोफेशनल फीस दे देना, इसका एक टका मेरे को दे देना। 10 लाख का एक टका कितना होता है, 10,000 रुपया। वैन कैटविच बोलता है भाई मैं इतना इन्वेस्ट कर रहा हूं तुम्हारे लिए, मेरे को भी तो पैसा मिलना चाहिए। अब ध्यान से सुनना कि मेरा ये एग्जाम्पल क्या कनेक्ट करना चाह रहा है। ये जो हमारा वीके म्यूचुअल फंड है, ये जो वो फंड लाया है ना, उसमें उसने बोला है कि सर मैं ये फर्स्ट जैन से टेंथ जैन तक ही इन्वेस्ट कर सकता हूं। अगर ऐसा ये टाइमलाइन जो देता है ना, स्टार्टिंग का टाइमलाइन, बेटा इसको बोलते हैं N F O, basically new fund offer. तुम लोग ने सुना होगा कभी-कभी टीवी पे ऐड आता है NFO, ICICI Prudential mutual fund का आ रहा है। What is that NFO? New fund offer. क्या ये नया फंड ला रहा है? यस। नाम क्या है उसका? वीके म्यूचुअल फंड। क्या आपको इन्वेस्ट करना है? कब तक कर सकते हो? ये फंड का ऑफर पीरियड क्या है? फर्स्ट टू टेंथ जैन। क्या उसके बाद आप इन्वेस्ट कर सकते हो क्या? वीके बोलता है नहीं, उसके बाद आप इन्वेस्ट नहीं कर सकते हो। ऐसे फंड्स को बोलते हैं क्लोज्ड एंडेड फंड्स। बेटा क्या बोलते हैं इसको? Closed ended fund. आप वही तारीख में, वही ड्यूरेशन में, वही टाइम पे इन्वेस्ट कर सकते हो, otherwise you can not invest. इसको क्या बोलते हैं बेटा प्यार से? Close ended funds. ये जो यहां पे आपको 2000 यूनिट्स दिख रहा है ना बेटा, इसको बोलते हैं म्यूचुअल फंड यूनिट्स। तो आप जब इन्वेस्ट करते हो ना, तो आप म्यूचुअल फंड यूनिट्स में इन्वेस्ट करते हो। आपको कोई भी पूछेगा कितना यूनिट्स लिया, तुम समझ रहे हो तुम लोग। ये जो हमारा 10,000 रुपीज उसको देना है ना वीके को, इसको अपन लोग क्या बोलेंगे सर? इसको अपन लोग बोलेंगे professional fees of the fund manager, professional fees of the fund manager.
समझ में आया? तुम लोगों को पता चला? मजाक मजाक में तुम लोगों को ये वीके म्यूचुअल फंड के थ्रू मैंने तीन चार टर्म समझा दिया। एनएफओ समझ में आया क्या होता है? The duration in which you have to invest. Closed ended fund, close मतलब क्या, आपको इन्वेस्ट करना है तो यही टाइम पे करो, बाद में नहीं कर सकते, बाद में ये फंड क्लोज हो गया है। आपको जो मिलने वाला है उसको क्या बोलते हैं सर? वो बोलते हैं म्यूचुअल फंड यूनिट्स। भाई अपना जो, जो फंड मैनेजर इतना रिटर्न लाके देगा उसको भी तो आप कुछ दोगे सर, उसको बोलते हैं प्रोफेशनल फीस। ए समझ गए everybody? This is a base of mutual funds. तो जब भी आप म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करना चाहोगे ना, ये तीन चार चीजें आपको कनेक्ट करनी ही पड़ेगी। कितना यूनिट्स मिलने वाला है, कोई नया फंड आ रहा है उसका एनएफओ का टाइम क्या है, प्रोफेशनल फीस कितना लेगा। अब सुनो, और एक, और एक, और एक, और एक चीज है, और एक बाकी है, ये कौन इधर ही और एक कॉन्सेप्ट मैंने बता दिया है, ये रहा वो सर, ये जो दस लाख रुपए आया ना इसके पास, हमारे जो वीके है, वीके के पास जो दस लाख आया ना, इसको प्यार से बोलते हैं ए यू एम। ए यू एम मतलब एसेट अंडर मैनेजमेंट। ये सब चीजें लिखेंगे, बट अभी एक अपन लोग, अ, बोलते हैं ना ड्राफ्ट वे में समझ रहे हैं क्या क्या चीजें क्या होती है। इसको क्या बोलते हैं बेटा? एसेट अंडर मैनेजमेंट। किसको? ये जो टोटल फंड आया है ना हमारे म्यूचुअल फंड के पास, बेटा इसको क्या बोलते हैं? एसेट अंडर मैनेजमेंट। क्या आप लोगों को सब चीजें समझ में आ रही है बेटा? Any doubts anybody? If not please एक कॉपी कर लो। अच्छा, जैसे ही कॉपी करके हो जाएगा मुझे बोल देना डन, तो मैं आगे बढ़ सकता हूँ वैसे। चलो डन। नाउ अब अगर आप लोगों को कोई पूछेगा अरे तेरे को उसका एयूएम पता है क्या, तो ऐसा अपने को बिहेव नहीं करने का। हाँ, ए, ए, ए। अब अपने को पता है एयूएम मतलब asset under management. Mutual fund के पास टोटल कितना पैसा आया उसको बोलेंगे एयूएम। अरे इनफैक्ट थोड़ा अभी शाइनिंग मारने का, कोई म्यूचुअल फंड का बात करे ना तो अपने को ऐसे पूछने का, अरे तेरे को पता है क्या वो म्यूचुअल फंड में कितना एयूएम है?
<laughs> समझ रहे? सी, एक बात बताता हूं मैं, ये सब जो चीज अब मैं तुम लोगों को पढ़ाने वाला हूं ना, एक एक चीज प्रैक्टिकल लाइफ से कनेक्टेड है, एक एक चीज प्रैक्टिकल लाइफ से कनेक्टेड है। तो अगर प्रैक्टिकल लाइफ से कनेक्टेड है तो कनेक्ट करने का ना भाई, क्यों नहीं करने का? अभी तो अपने को भी खुद चालू, मैं तुम लोगों को रोज थोड़ा एक टास्क दे दूंगा कि चल भाई ये म्यूचुअल फंड के बारे में थोड़ा आइडिया निकाल के दे, कौन सी, अ, वेबसाइट है जहां से आप म्यूचुअल फंड को एनालाइज कर सकते हो एंड एवरीथिंग। तो भाई आर्टिकलशिप कर रहे हो, थोड़ा थोड़ा जो फ्री टाइम मिलता है उसमें इधर उधर का अपन लोग गपशप करें और, अ, बोलते हैं ना इंस्टाग्राम टेलीग्राम ये सब के ऊपर टाइम पास करे, क्यों ना उससे अच्छा थोड़ा अपना नॉलेज बढ़ाए। शायद वो नॉलेज इंक्रीज करके you never know, tomorrow you may become the fund manager of a mutual fund company, you never know, right? So that's how it works. But वो अगर म्यूचुअल फंड कंपनी का फंड मैनेजर बनना है तो उसका बेस तो आज से ही स्टार्ट करना पड़ेगा, and that's what we have started, right? So NFO पता है sir? Yes. Mutual fund units, yes sir. Asset under management, yes sir. Professional fees, yes sir. और क्लोज्ड एंडेड फंड। सर ये क्लोज्ड एंडेड फंड थोड़ा और क्लैरिटी दे दो ना, आओ बताता हूं मैं आप लोगों को। यूजुअली एक म्यूचुअल फंड होता है ना, उसके अंदर है ना दो स्ट्रक्चर होते हैं, या तो होता है वो क्लोज्ड एंडेड फंड या तो होता है वो ओपन एंडेड फंड। क्लोज्ड है तो उसका ऑपोजिट क्या होगा? Open, an open ended fund ही है। जब वैन कैटविच ने अपना ये म्यूचुअल फंड स्टार्ट किया था ना, तब ऐसा ओपन और क्लोज एंडेड फंड कुछ नहीं था। बेचारा उसने तो पहली बार स्टार्ट किया है यार, उसको तो पता भी नहीं ओपन क्लोज क्या होता है। But over a period of time public को रियलाइज हुआ कि अगर कोई फर्स्ट टू टेंथ जैन में इन्वेस्ट नहीं कर पाया और उसको बाद में इन्वेस्ट करना है तो क्या, ऐसा सोचो ना यार, कोई एक नया फंड आ रहा है और उस फंड का डेट है फर्स्ट मई टू टेंथ मई, आप मुझे बताओ क्या कोई सीए का स्टूडेंट इस फर्स्ट मई टू टेंथ मई के बीच में इन्वेस्ट कर पाएगा क्या? बोलो बोलो, कर पाएगा क्या? द आंसर इज नो। आप लोग फर्स्ट टू टेंथ मई में इन्वेस्ट कर ही नहीं पाओगे। बोलोगे हम सर हम लोग तो कितना बिजी हमारे पढ़ाई में, सर हमारा कभी इंटरमीडिएट का एग्जाम होता है ये टाइम पे, हमारा कभी फाइनल का एग्जाम होता है ये टाइम पे, तो सर हम लोग को इन्वेस्ट करना है तो क्या करें, क्योंकि ये तो फर्स्ट टू टेंथ मई में इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो over a period of time it was realised कि यार ये रिस्ट्रिक्शन रखेंगे तो प्रॉब्लम हो जाएगा। अगर फर्स्ट टू टेंथ मई में इन्वेस्ट करना है देन इन दैट केस ये क्या हुआ, क्लोज्ड एंडेड फंड, इसको बोलते हैं क्लोज्ड एंडेड फंड। बट अगर मैं बोलता हूं नहीं, नहीं फर्स्ट टू टेंथ मई में नहीं, मेरे को बाद में भी कभी भी इन्वेस्ट करने का मौका मिलना चाहिए। सर मेरा एग्जाम तो फिफ्टींथ मई को खत्म हो रहा है, तो सर मैं तो फिफ्टींथ मई को जाके इन्वेस्ट करूंगा ना म्यूचुअल फंड में। मैं बोला बराबर है, तो मेरे को इन्वेस्ट करना है तो क्या, तो इसको, इसको टैकल करने के लिए क्या इंट्रोड्यूस किया गया ये आप लोग मुझे बताओगे। एंड ओपन एंडेड फंड क्या, अरे मैंने बता दिया क्या है ये। अच्छा, तो इसको टैकल करने के लिए इंट्रोड्यूस किया something called as open ended fund. आप लोग मुझे खाली एक दो मिनट में मैसेज करके बताओगे क्या लगता है आपको ओपन एंडेड फंड क्या होगा।
भाई यहाँ पे क्लोज एंडेड फंड क्या होता है मैंने आप लोगों को बता दिया, तो आप मुझे सोच समझ के बताओ क्या होगा ओपन एंडेड फंड यार। हम्म, क्या लग रहा है? कुछ लोग बाद में ज्वाइन हुए तो वो लोग थोड़ा पीछे है, तो वो लोग का अभी रिप्लाई आ रहा है मेरे को कि सर ये वाला कॉन्सेप्ट समझ गया। बोला अरे वो तो कब का बता दिया। हम्म, जय बात। Sham and Meet have given a perfect answer. Uh, Vimal, very nice. Shreyas Rahane, very nice, excellent. Swati, very nice. देखो, see you have to be communicate. जितना तुम लोग कम्युनिकेट करोगे ना उतना थिंग्स विल बी क्लियरर, उतना आप लोगों को भी चीजें ध्यान में रहेगी। Trust me on this, and, and that's how you will also get interest. Very nice Piyush, right? So sir अगर ओपन एंडेड में आपने ये रिस्ट्रिक्शन रखा है तो सीधी सी बात है, ओपन एंडेड, uh, क्लोज एंडेड में आपने ये रिस्ट्रिक्शन रखा है तो सीधी सी बात है open ended invest, open ended fund का मतलब क्या होगा? इन्वेस्ट एनी टाइम, सिंपल, और कोई इसमें दो राय है ही नहीं। इन्वेस्ट एनी टाइम, कभी भी इन्वेस्ट कर सकते हो सर आप, इसको बोलते हैं ओपन एंडेड फंड। तो सर कोई भी फंड क्लोज एंडेड क्यों रखेगा, कोई भी ओपन एंडेड ही रखेगा ना, बात तो सही है तुम लोगों का भाई, कोई भी ओपन एंडेड ही रखेगा ना फंड, क्योंकि एवरीबॉडी, अभी सपोज मैं फंड मैनेजर हूं, मैं म्यूचुअल फंड का फंड मैनेजर हूं, मैं भी ओपन एंडेड ही रखूं ना कि भाई कभी भी किसको भी इन्वेस्ट करना है वो इन्वेस्ट कर सकता है। तो सर कोई भी क्लोज एंडेड फंड क्यों रखेगा? रखेगा। क्या तुम लोग ने एक इंटरमीडिएट में सेक्शन पढ़ा है टैक्स का, सेक्शन 80C? मालूम है 80C में होता है कि आप 80C में अगर ELSS, equity linked saving scheme जो म्यूचुअल फंड होता है उसमें अगर आप इन्वेस्ट करते हो then you can get 80C का डिडक्शन। याद करने की कोशिश करो कि अगर आप लोग ईएलएसएस में इन्वेस्ट करते हो तो एक लॉक इन पीरियड होता है, लॉक इन पीरियड होता है 3 इयर्स का। अगर वो 3 इयर्स के अगर मेरे को इन्वेस्ट करना है तो I have to invest with in, मतलब I have to stay invested in those 3 years. तो वो ईएलएसएस जो फंड होता है ना उसको बोलेंगे क्लोज एंडेड फंड। तो आज की तारीख में अगर कोई ऐसा फंड निकालना है जिसको लॉक इन रखना है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया बोलता है भाई इसमें से पैसा ना निकाल सकता है ना वो डाल सकता है बीच में कभी भी, that will be called, that is the funds जो यूज करते हैं क्लोज एंडेड फंड्स। समझ में आ गया गाइस? अब इसके अलावा और भी कुछ चीजें हैं जो क्लोज एंडेड फंड्स के लिए, ओपन एंडेड फंड्स के लिए वो डिस्कस करेंगे। बट अगर मेरे को कोई एक बेसिक स्ट्रक्चर पूछे कि म्यूचुअल फंड के स्ट्रक्चर क्या होगा, तो या तो वो होगा ओपन एंडेड गाइस, या तो वो होगा क्लोज्ड एंडेड, या तो वो होगा ओपन एंडेड या तो वो होगा क्लोज्ड एंडेड। सो या तो ओपन एंडेड म्यूचुअल फंड या correct closed ended mutual fund. ठीक है, उल्टा कर देते हैं, पहले अपन लोग ने क्लोज पढ़ा तो let's write that first, okay, and then open ended. क्या मैं आपको एक छोटा सा इसका डिस्टिंग्विश बनाने को बोलूं तो बना सकोगे गाइस? छोटा सा इसका एक डिस्टिंग्विश बनाने को बोलूंगा तो बना सकोगे एवरीबॉडी? बोलो बोलो क्या क्या। सो, अब हाँ, क्लोज्ड एंडेड फंड क्या होगा? इन्वेस्ट ओनली कब कब? ड्यूरिंग एनएफओ पीरियड। सर ये एनएफओ क्या होता है? अब अपने को पता है एनएफओ क्या होता है। जब फंड लॉन्च किया उस फंड के टाइम पे अगर आपने इन्वेस्ट किया, that is called as the NFO, new fund offer. तो आप जब न्यू फंड ऑफर में ही इन्वेस्ट कर सकते हो only during the NFO period, directly from mutual fund company. Invest only during NFO period directly from mutual fund company. So उसको बोलते हैं ओपन, अ, उसको बोलते हैं क्लोज्ड एंडेड। और हमारा फेवरेट ओपन एंडेड क्या होगा sir? Sir invest, sir invest any time, invest any time in the mutual fund with the mutual fund company directly. बराबर है? बट इसमें एक इंपॉर्टेंट वर्ड क्या था बेटा? एनी टाइम, एनी टाइम। अब और एक चीज मैं आप लोगों को बता रहा हूं कि सर क्लोज्ड एंडेड फंड, अब आपने बोला, ध्यान से सुनना, क्लोज एंडेड फंड सर आपने बोला कि कभी भी इन्वेस्ट नहीं कर सकते, तो सर मैं तो स्टक हो गया। सर अभी मेरे को तीन महीने बाद पैसों की जरूरत लग गई और मैंने क्लोज्ड एंडेड फंड में इन्वेस्ट किया है, तो सर अब मैं क्या करूं, मेरे को तो तीन महीने बाद पैसा चाहिए, कोई मेडिकल इमरजेंसी आ गया मेरे घर पे। तो ऐसा नहीं है कि आप पूरी तरह से रिस्ट्रिक्ट हो गए हो। क्लोज्ड एंडेड फंड के थ्रू भी आप सेल करके पैस, वो म्यूचुअल फंड को सेल करके कमा सकते हो, but just that now in this situation in closed ended fund आपको क्या करना पड़ेगा पता है क्या? मार्केट में जाके इन्वेस्ट करना पड़ेगा, मार्केट में जाके बाय सेल करना पड़ेगा। सर मार्केट में मतलब बताता हूं, ओपन एंडेड फंड में आपको जब भी म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करना है, all you have to do is go to the mutual fund company और बोलो उसको मेरे को तेरा कंपनी का म्यूचुअल फंड चाहिए। आपको दो दिन बाद लगता है नहीं मेरे को अभी ये म्यूचुअल फंड बेचना है, आप म्यूचुअल फंड कंपनी में जाओ और बोल दो मेरे को ये म्यूचुअल फंड नहीं चाहिए, you can sell it and redeem your money, you can sell it and redeem your money. Yes, so हाँ, मैं अब यहाँ पे क्लोज्ड एंडेड फंड में क्या होगा पता है क्या? अगर मेरे को मेरा म्यूचुअल फंड बेचना है तो मैं म्यूचुअल फंड कंपनी के पास नहीं जा सकता, not allowed. Closed ended fund है, हम लोग कुछ एक्सेप्ट नहीं करेंगे, बट मैं मार्केट में जा सकता हूँ। मार्केट में मतलब स्टॉक मार्केट में ये म्यूचुअल फंड लिस्ट हो जाएगा और स्टॉक मार्केट में मैं बोलूँगा कि यार मेरे को ये म्यूचुअल फंड बेचना है, स्टॉक मार्केट में कोई बोलेगा मेरे को ये म्यूचुअल फंड खरीदना है, तो वहाँ पे इसका ट्रेडिंग हो सकता है। या से फॉर एग्जाम्पल, अ, आपका कोई फ्रेंड है, से यहाँ पे आपका कोई फ्रेंड है, सपोज पीयूष है एंड से विमल है, ठीक है, Vimal and Piyush are good friends. Piyush बोलता है यार मैंने ये क्लोज एंडेड फंड लिया है बट मेरे को अभी बेचने का, मेरे को पैसों का जरूरत है। विमल बोल रहा है मेरे को यार ये क्लोज एंडेड फंड में इन्वेस्ट करना है बट क्लोज हो गया तो अब मैं इन्वेस्ट नहीं कर पा रहा हूँ, तो Vimal can purchase it directly from Piyush. So इसको बोलते हैं मार्केट में ये लोग दोनों ने परचेज एंड सेल कर दिया। समझ में आया? सो ऐसा हो सकता है क्लोज एंडेड फंड में that if you want to buy और sell it can be done but in the market itself. But open ended fund में तो आपको टेंशन ही नहीं है, आप सीधा म्यूचुअल फंड कंपनी के पास जाओ, आप सीधा म्यूचुअल फंड कंपनी से आओ। गॉट इट गाइस? सो ये खाली आप लोगों को आइडिया बता रहा हूँ, एक्स्ट्रा चीज कि क्या हो सकता है क्लोज एंडेड फंड के केस में। सो बाइंग एंड सेलिंग, यहाँ पे और एक डिस्टिंग्विशिंग का पॉइंट मिल गया, buying and selling of mutual fund units, buying and selling of mutual fund units in outside market. मतलब इसको बेसिकली सेकेंडरी मार्केट भी बोलते हैं प्यार से। सेकेंडरी मार्केट क्या होता है कभी फ्यूचर में अपन समझेंगे इन डिटेल, बट मैं ऐसा भी कर सकता हूँ। Most important point is after NFO period. NFO period के बाद भी मैं क्लोज एंडेड को कर सकता हूँ बट मार्केट। अब अगर समझो मैं मार्केट में गया और बोलता हूँ अरे मेरे को ये म्यूचुअल फंड बेचने का है, ठीक है, तो मैं तो बेचने के लिए रेडी हूँ बट जरूरी नहीं है कोई खरीदने के लिए रेडी हो। तो इन दैट केस मार्केट में एक रिस्क है कि यू मे बी, यू मे आपको सेल करना है पर कोई बायर ना हो, आपको बाय करना है पर कोई सेलर ना हो, मार्केट है कुछ भी हो सकता है। बट ओपन एंडेड में वो टेंशन है ही नहीं। ओपन एंडेड में तो आपको सीधा म्यूचुअल फंड कंपनी के पास डायरेक्टली जाके ट्रांजैक्शन करना है, any time buy any time sell, समझ रहे हैं? सो यहाँ पे अगर मैं हमारे ओपन एंडेड की बात करता हूँ ना बेटा, तो फिर क्या होगा, तो फिर क्या होगा, buying and selling of units Buying and selling of mutual fund units. But the important word here is, जैसे यहाँ पे आउटसाइड मार्केट था, यहाँ पे क्या लिखेंगे? Directly with mutual fund company. समझ में आया क्या public? Yes sir, directly with mutual fund company any time. Done. लिख लो ये वाला point and then will move. चलो अब एक रियल लाइफ एग्जांपल दे रहा वाला हूँ मैं आप लोगों को म्यूचुअल फंड का, जहाँ पे मैं आपको बनाऊँगा म्यूचुअल फंड कंपनी का मैनेजर। Don't worry. अच्छा, वो close ended and open ended fund समझ में आ गया, ठीक है, सही है। ओ ओके, अ, विमल, अरे मैंने तुम लोग का अभी व्हाट्सएप, अ, चैट्स अभी पढ़ा। NFO will be from tenth Jan to tenth Jan, first Jan to tenth Jan और only on tenth Jan? From first Jan to tenth Jan, all 10 days you can invest any time, no worries at all. हाँ हाँ, क्लोज एंडेड फंड में लॉक इन पीरियड होता है एंड ये लॉक इन पीरियड की वजह से ही, आ, people don't invest also until and unless मेरे को एटीसी का डिडक्शन मिलने वाला है तो अलग बात है, अदरवाइज पब्लिक इतना इन्वेस्ट भी नहीं करता है। अब आप मेरे को बताओ लॉजिकली, लॉजिकली आप मेरे को बताओ, आप क्लोज्ड एंडेड फंड में इन्वेस्ट करोगे या ओपन एंडेड फंड में? पहला क्वेश्चन। दूसरा, आपको क्या लगता है majority of funds in India open ended होंगे या क्लोज एंडेड? दोनों का आंसर मेरे को दे दो। Where will you want to invest and majority of funds क्या होंगे? Well, I think no prizes for guessing. Everybody will want to invest in open open ended. कोई भी ऐसा जकड़ में क्यों रहेगा? Everybody will want to stay open boss. मैं जब चाहूँ इन्वेस्ट करूँ, जब चाहूँ विड्रॉ करूँ, मैं चाहे ये करूँ, मैं चाहे वो करूँ, मेरी मर्जी। तो मेरी मर्जी किसमें चलती है? ऑब्वियसली ओपन एंडेड फंड में ही चलती है। So majority of funds in India, 95 से भी ज्यादा percent of funds in India are open ended funds. 95% से भी ज्यादा पब्लिक इन्वेस्ट करता है कहां पे?
ओपन एंडेड फंड्स में। सो डिस्कशन मेनली पूरा एंड ऑफ द डे बच के रह ही जाता है towards the understanding of open ended funds. चलो डन। अब इधर तक अपने को सब चीजें क्लियर है गाइस? इधर तक किसी को कोई भी डाउट कोई है जिसको कुछ समझ में नहीं आया? Everybody is clear, right? Logically सब चीजें कनेक्ट हो रही है। सो अपन लोग ने देखो कहाँ से स्टार्ट किया था। अच्छा और एक चीज, कभी आप लोगों को लगे कि भाई पेस सर ज्यादा हो रहा है, थोड़ा स्लो जाओ, या स्लो हो रहा है थोड़ा सा फास्ट भी जा सकते हो, हम लोग को चलेगा। देखो मेरी तो by default it's a regular batch, so by default I will go slow. But कभी आपको लगता है कि सर थोड़ा पिकअप कर लो, हम लोग के साथ आपका वाइब मैच हो चुका है, अब आप थोड़ा सर स्पीड कर सकते हो, आई विल डू दैट, कोई प्रॉब्लम नहीं। आपको कभी लग रहा है कि सर ये थोड़ा फास्ट गया, थोड़ा नहीं समझ में आया, स्लो कर दो, आई विल डू दैट। डाउट अगर कुछ भी आता है बिंदास पूछ लो। अब हो सकता है कि आप कोई गूगल ड्राइव के स्टूडेंट हो तो आप तो बाद में देख रहे हो, तो आप अपना डाउट मेरे को पूछ सकते हो मेरे को व्हाट्सएप के ऊपर, ठीक है ना। मैंने आपको डे वन पे है ना एक चीज लिख के बोली थी कि प्लीज मेरे को व्हाट्सएप पे ये लिख के भेजो। उसका रीजन क्या था? उसका रीजन यही था, उसका रीजन यही था, ये देखो फर्स्ट डे पे फर्स्ट चीज मैंने आपको बोली थी कि ये मेरे को लिख के दे दो। क्यों? सो दैट इन केस कभी भी आपको डाउट आएगा तो मेरे पास ये डिटेल रहेगा ना, तो I will immediately reply to your doubt. मुझे पता है कि यार चलो अपना बच्चा है, रेगुलर बैच में है, तो इसको मैं इमीडिएटली प्रायोरिटी पे डाउट का आंसर दे देता हूँ, क्योंकि मेरे पास तो दिन में 500 डाउट्स आते हैं। There are so many non students of mine also जो मुझे डाउट पूछते हैं, क्योंकि उनको यूट्यूब के थ्रू मेरा कनेक्शन मिला होता है। I answer to them also, कोई प्रॉब्लम नहीं। But for me priority will always be you. You have paid me an extra amount than them, let's, let's be fair. So इसके लिए मैं बोल देता हूँ कि बॉस ये मेरे को भेज के रखो। So I know that yes this is अपना स्टूडेंट, सो फॉर श्योर इसको अपने को प्रायोरिटी देने का है, वैसा है ना। सो इसके लिए, uh, you should always try to, मतलब ये भेज देना इन केस हो तुम लोग। ओके, सो इवन प्रीत को एक डाउट है, I will answer that also. Swati sir once more buying and selling of mutual funds of closed ended fund, and even Preet को डाउट है क्लोज्ड एंडेड में एटीसी में क्या होता है। चलो मैं दोनों बताता हूं क्या है। इवन प्रीत जी आपने डायरेक्ट टैक्स पढ़ा है इंटरमीडिएट में? इंटरमीडिएट में अगर आप डायरेक्ट टैक्स पढ़ते हैं ना तो एक चैप्टर है डिडक्शंस फ्रॉम टोटल इनकम। वहां पे उन्होंने बोला है कि अगर आपको एटीसी, सेक्शन एटीसी में डिडक्शन चाहिए, then in that case there is a list. उस लिस्ट में अगर आपने इन्वेस्ट किया देन इन दैट केस आपको you are eligible to invest in that mutual, uh, तो you are eligible to get the deduction. So closed ended funds क्या होते हैं? इन, uh, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया क्या बोलता है कि देखो आपने अगर क्लोज्ड एंडेड फंड में इन्वेस्ट किया, क्लोज्ड एंडेड फंड क्यों? क्योंकि हमको चाहिए ये पैसा इन्वेस्टेड रहे तीन साल के लिए। ऐसा ना हो कि आप आज इस म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करें, अपने ग्रॉस टोटल इनकम में इसका डिडक्शन ले लो एटीसी के थ्रू और फिर बाद में अगले दिन पे उसको विड्रॉ कर लो पैसा को। गवर्नमेंट बोलता है नहीं, नहीं ऐसा कैसे चलेगा दीदी? तो इसके लिए गवर्नमेंट बोलता है कि हम चाहते हैं कि आप जिंदगी भर इसमें एटलीस्ट तीन साल के लिए इन्वेस्टेड रहो। तो तीन साल का लॉक इन पीरियड होता है, you can not withdraw money from that fund that you have invested. तो ऐसे फंड जहां से विड्रॉ नहीं कर सकते, जहां पे बाइंग सेलिंग अलाउ नहीं करना है, वो फंड क्या होंगे बेटा? क्लोज्ड एंडेड फंड। तो उसको बोलते हैं एटीसी। तो यूजुअली एटीसी वाला जो फंड्स है कि भाई ऐसा फंड जिससे आपको एटीसी का डिडक्शन का बेनिफिट मिल सके, वैसे जो फंड्स होते हैं ना, जो लॉक इन होता है जिनमें जिनमें आप रोज बाय सेल नहीं कर सकते, वो यूजुअली क्लोज्ड एंडेड फंड्स होते हैं कि भाई आप इसमें कुछ ज्यादा मत करो, चुपचाप लेके तीन साल बैठ जाओ, क्लोज्ड एंडेड वैसा। Swati, what was your doubt? हाँ, once more explain buying and selling of mutual fund units. Okay, see now, have you seen a stock market? तुम लोग को तो पता भी नहीं हो, तुम लोग के पास डीमैट अकाउंट है? The answer is no. Obviously sir हम लोग के पास कैसे होगा, वो भी मैं तुम लोग को बताऊंगा डीमैट अकाउंट कैसे करते हो, ट्रेडिंग कैसे करते हैं। So there is a stock market, ठीक है। स्टॉक मार्केट में क्या होता है, buying and selling of share. से फॉर एग्जांपल कोई एक शेयर का नाम लो, रिलायंस का अपन लोग एग्जांपल लेते हैं, ठीक है ना। से अगर आज मेरे पास मेरे को रिलायंस का शेयर खरीदना है, रिलायंस शेयर प्राइस, ये ये देखो, समझो मेरे को आज की तारीख में ये रिलायंस का शेयर खरीदना है, तो I can purchase this Reliance का share from the market. Market मतलब क्या? Share market. शेयर मार्केट मतलब क्या? ये जहां पे ये एक सेकंड, हाँ, जहां पे buying and selling of shares होता है। सो ऑनलाइन ही होता है ये सब चीजें। अभी तुम लोग जब डीमैट अकाउंट खुलवाओगे तब तुम लोग को क्लैरिटी आएगा। So buying and selling of shares कहां पे हो रहा है? डीमैट अकाउंट के ऊपर। वैसे ही तुम लोग के डीमैट अकाउंट में म्यूचुअल फंड्स भी आ जाएगा, और वो म्यूचुअल फंड्स में अगर तुमको बाइंग ऑन सेलिंग करना है online, right, then in that case you can do that, but for closed ended fund. Open ended fund के लिए तो आप सीधा अपने म्यूचुअल फंड डायरेक्टली कंपनी से बाय सेल कर सकते हो, तो कोई टेंशन का बात है ही नहीं। Got it Swati? Will get more depth when we do that. Okay, समझ में आया क्या इवन प्रीत तेरे को? ओके, कवलजीत का डाउट है, sir every time this lock in period is three years और it may be different. It may be different, but usually 80C वाले जो होते हैं ना, उनका थ्री इयर्स होता है as per government of India. अगर कल उठ के फाइनेंस मिनिस्टर उसको चेंज करते हैं अमेंडमेंट के थ्रू, तो it can become one year, two year, five year, whatever government of India decides, but usually it is three years. और मैं आपको और एक चीज बता दूं, आज की तारीख में इंडिया में क्लोज एंडेड फंड्स है ही नहीं, except this ELSS fund. So बहुत ज्यादा इसका बाइंग एंड सेलिंग मार्केट में होता भी नहीं, फ्रैंकली स्पीकिंग।
Got it? अच्छा, अभी किसी का कोई डाउट बचा है क्या? सो इवन प्रीत तेरे को समझ में आ गया होगा एटीसी वाला क्या बोला था मैं। स्वाति ने मुझे रिप्लाई कर दिया yes sir I got it. Anyways, आज की तारीख में तो इंडिया में बहुत क्लोज एंडेड फंड्स है भी नहीं, but if it's there. Okay, Kawaljeet का भी डाउट क्लियर हो गया है, done. Can I move on? Yes. अब मैं एक एग्जांपल ले रहा हूं गाइस, उस एग्जांपल का आंसर तुम लोग को मुझे देना है और उस एग्जांपल से और एक कनेक्ट होगा concept. Open ended can also be done through demat. Yes absolutely, मेरा वही है ना, मेरा वही है। मैं अभी तुम लोगों को दिखाऊं मेरा म्यूचुअल फंड का पोर्टफोलियो, तुम लोगों को दिखेगा नहीं, but just tell you. से फॉर एग्जांपल अभी मेरे को मेरा म्यूचुअल फंड का पोर्टफोलियो देखना है, मैंने कितना इन्वेस्टमेंट किया है and all of that. So I will go to my mutual fund place, सीधा मैं गया म्यूचुअल फंड पे और मैंने यहाँ पे देख लिया, ये देखो ये मेरा म्यूचुअल फंड है, तुम लोगों को दिख तो नहीं रहा है ना कितना है, ये रहा। सो ये मेरा म्यूचुअल फंड का इधर पूरा मेरे पास ट्रांजैक्शन आ गया। मैंने कहाँ कहाँ पे म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट किया है ये सब इधर लिखा हुआ है। तो मैंने इन्वेस्ट किया है Kotak emerging equity scheme, H D F C index fund Nifty, Axis focused, Axis small cap, Motilal Oswal, S B I gold, Mirae, E L S, देखो D S P E L S S tax saver, तो ये मेरा क्लोज्ड एंडेड फंड में इन्वेस्ट किया है। H D F C E L S S tax saver, Aditya Birla Sun Life E L S S tax saver, just giving you an idea. चलो आई थिंक अपने को काफी अच्छा अभी क्लैरिटी आ गया। मतलब थ्री ईयर जैसा लॉक इन पीरियड भी होगा क्लोज्ड एंडेड में like ELSS, correct. But practically आज की तारीख में ईएलएसएस फंड्स एग्जिस्ट ही नहीं करता है, क्योंकि कौन अपने आप को लॉक इन रखना चाहेगा यार, और कौन डिपेंडेंट रहेगा कि मार्केट में बिका तो बिका, नहीं हुआ तो नहीं हुआ। तो why to take that risk? उससे अच्छा मैं ओपन एंडेड फंड में इन्वेस्ट करूँ ना, any time anywhere buying and any time anywhere selling, right? Okay, आ रहे अपन लोग अपने एग्जाम्पल नंबर वन के ऊपर। फटाफट ये एग्जाम्पल वन को सॉल्व करेंगे एंड फिर लेंगे एक छोटा सा ब्रेक, ठीक है? आ जाओ। Suppose there is S K mutual fund, ठीक है? ये S K mutual fund open ended mutual fund है। गाइस जो भी डाउट आएगा प्लीज पूछते रहना, मन नहीं मनमा नहीं रखता, पूछते रहना ताकि अगर कुछ भी हो डाउट तो we can always connect. S K mutual fund open ended mutual fund है जिसका एनएफओ पीरियड है से फर्स्ट जुलाई से टेंथ जुलाई, से फर्स्ट जुलाई से लेके टेंथ जुलाई। अब ट्वेंटियथ जुलाई को मेरा से फर्स्ट, इसको रखते हैं अपन लोग first November to tenth November, first November to tenth November. अब हमारे सीए स्टूडेंट का एग्जाम खत्म हुआ ट्वेंटियथ नवंबर को और उसको परचेज करना है mutual fund units of S K mutual fund. मेरे को एक बात बताओ ना, मेरे को एक बात बताओ, उसको परचेज करना है mutual fund units of S K mutual fund, वो कैसे परचेज करेगा? वो ये एस के म्यूचुअल फंड कैसे परचेज करेगा? बोलो बोलो, टेल टेल, कहां से परचेज करेगा ये एस के म्यूचुअल फंड अगर आपको परचेज करना है? भाई आप ही हो ना जिसका एग्जाम वन से टेन नवंबर तक है। अच्छा, ट्वेंटी नवंबर को अभी टेन डेज आप लोग ने रिलैक्स किया, ट्वेंटी नवंबर को आप बोलते हो मेरे को म्यूचुअल फंड खरीदना है, आप कहां पे जाओगे? करेक्ट। अगर आपको ये open ended, very nice Shreyas and Meet and everybody, correct, you will directly purchase the mutual fund from SK Mutual Fund. Directly आप वहां से परचेज कर सकते हो। Got it guys? Correct. क्यों? क्योंकि ये ओपन एंडेड म्यूचुअल फंड है। Okay, okay, Vimal will directly purchase it. Why to go to market? Market में अपन लोग ओपन एंडेड के लिए जाएंगे नहीं, we will directly purchase it. अच्छा, ट्वेंटियथ नवंबर को ये हो गया। अब रिजल्ट आया, जनवरी में रिजल्ट आया, फिफ्टींथ जनवरी को रिजल्ट आया and congratulations, you have passed your examinations in the first attempt. Twentieth Jan को आपके आपके सारे फ्रेंड्स बोल रहे हैं चल भाई पार्टी दे, चल भाई पार्टी दे। पार्टी देने के लिए पैसा चाहिए, आपके पास तो पैसा है ही नहीं। अब आप सोच रहे हो कि मेरे को ये म्यूचुअल फंड सेल करना है, सेल करना है मेरे को ये म्यूचुअल फंड्स का units of SK mutual fund. आप इसको कहां पे सेल कर सकते हो? आप इसको कहां पे सेल कर सकते हो? बोलो बोलो, टेल टेल। करेक्ट, यहां पे भी अब आपको मार्केट में जाने की जरूरत नहीं है। You can directly boss, you can directly sell to SK Mutual Fund. ए समझ गए? डन। तो उमा अभी आई क्या? Welcome Uma. Correct correct Mufaddal, absolutely correct. Shyam भाई करेक्ट आंसर। अब एग्जाम्पल नंबर टू, तो तुम लोगों को समझ में आ गया closed ended open ended buying कहां पे होता है। चलो एग्जाम्पल नंबर टू लेते हैं, देखते हैं। सपोज एक और म्यूचुअल फंड है, ठीक है, इसका नाम है AFM म्यूचुअल फंड और ये एक क्लोज्ड एंडेड म्यूचुअल फंड है, ठीक है, ये एक क्लोज एंडेड फंड है। अब ऐसा सोचो कि सपोज ये क्लोज्ड एंडेड फंड है एंड से एनएफओ है, एनएफओ पीरियड है इसका फर्स्ट से दिसंबर टू टेंथ ऑफ दिसंबर। अब, अब, अब नाइन्थ दिसंबर को मेरे पास, अम, उमा आके बोलती है कि सर सपोज ये मेरा ही म्यूचुअल फंड है, AFM mutual fund, I am the owner, I am the asset manager of this mutual fund, I am the fund manager of this mutual fund. Ninth December को मेरे पास उमा आती है और बोलती है कि सर मेरे को ये म्यूचुअल फंड परचेज करना है, AFM म्यूचुअल फंड मेरे को परचेज करना है, आप मुझे बताओ उमा AFM म्यूचुअल फंड कहां से परचेज करेगी? It's a closed ended fund guys, भूलना मत, it's a closed ended fund, वो कहां से परचेज करेगी? बोलो बोलो, tell tell everybody, let's see. अरे वाह, हाँ Swati, think and answer, don't be in a hurry. Correct. तो अरे करेक्ट जवाब। तो Swati, are you clear now? Boss first tenth December का अगर है तो नाइन्थ दिसंबर तो falls within that date, no? तो I will directly purchase from the mutual fund company यार। Swati, are you clear? Directly purchase from mutual fund company. But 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 अगर सोचो, ऐसा सोचो कि ये ट्वेल्थ ऑफ दिसंबर को आपको परचेज करना है, तो where will you purchase it from?
करेक्ट करेक्ट करेक्ट। अगर ये ट्वेल्थ दिसंबर को आपको परचेज करना है तो आप ये कहां से परचेज करोगे? Correct. In that case sir we will purchase it from the, बोलो, correct, from the stock market, from the secondary market, from the open market. Very nice guys, you guys are now a champion boss. Purchase from कहां पे? Secondary market. Sale to कहां पे? Secondary market. क्या आप लो, आप लोगों को ये सारी चीजें क्लियर हो गई है? बोलो बोलो, चल चल चल, डन। अब आ जाते हैं अपन लोग अपने नेक्स्ट एग्जांपल के ऊपर, जहां से मैं कनेक्ट करने वाला हूं मेरा नेक्स्ट कॉन्सेप्ट। ध्यान से सुनना। आप लोगों को एक ब्रेक चाहिए या चल रहा है, अच्छा चल रहा है, मजा आ रहा है? ये गाइस कैसा चल रहा है सेशन वो तो बताओ यार, तुम लोग बताओ। पीयूष गुप्ता का एक डाउट है, let's see sir, if someone buys close ended mutual fund on first December but due to emergency if he sold on eighth December, then can we sell the mutual fund to the mutual fund company? Yes, yes, you can do that. ठीक है, हाँ, ओके, सब समझ में आ रहा है ना गाइस? चलो मस्त चल रहा है, दैट्स ग्रेट टू नो यार, great to know. Example number three से मैं कनेक्ट करने वाला हूं और एक एग्जांपल, यह है हमारा एस के म्यूचुअल फंड। वापस से एस के म्यूचुअल फंड बोलता है भाई अपने को तो ओपन एंडेड फंड ही रखने का यार, क्लोज एंडेड में कौन चिक चिक रखेगा, तो ओपन एंडेड फंड है अपने पास, अपने पास ओपन एंडेड फंड है। ग्रेट, ग्रेट टू नो। अब ये ओपन एंडेड फंड के लिए मैंने एक एनएफओ पीरियड निकाला है। मेरा, मेरा एनएफओ पीरियड है फ्रॉम फर्स्ट जून से लेकर से फिफ्टींथ ऑफ जून। ठीक है, अब यूजुअली सीएस वालों का, सीएमए वालों का ये जून में एग्जाम होता है, तो समझो कोई ऐसा स्टूडेंट है जो बोलता है कि सर मेरे को, अ, टाइम नहीं मिला, अब मेरे को खरीदना है तो मैं क्या करूं, बाद में भी जा सकता हूं? तो मैं उसको बोला कभी भी जा तू, ओपन एंडेड है, कभी भी जा। तो समझो ये से ट्वेंटियथ जून को हमारा सीएमए का स्टूडेंट फ्री हुआ एंड ट्वेंटियथ जून को से एक एग्जांपल लेते हैं मिस्टर विमल का, तो से mister Vimal wants to purchase, mister Vimal, पहला question, mister Vimal wants to purchase the mutual fund on twentieth June. My first question, where will he go? Mister Vimal wants to purchase mutual fund On twentieth June, where will he go? तो your immediate answer is correct, he will go directly to the mutual fund company, open ended है, so he will go directly to the mutual fund company. Absolutely correct, yes, done. अब वो जाके उधर म्यूचुअल फंड कंपनी को बोलता है 20 तारीख को, 20 तारीख को वो जाके बोलता है कि मेरे को वन, अच्छा चलो तुम लोग को पूछता हूं मैं, म्यूचुअल फंड में अगर मेरे को इन्वेस्ट करना है तो म्यूचुअल फंड कंपनी मेरे को क्या देगी? मैं म्यूचुअल फंड कंपनी को पैसा दूंगा, म्यूचुअल फंड कंपनी मेरे को क्या देगी? बोलो बोलो, चल चल एवरीबॉडी, ठीक है ना। मैं बोलता हूँ, विमल बोलता है कि मेरे को ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज इन्वेस्ट करना है एसके म्यूचुअल फंड में, तो एसके म्यूचुअल फंड में वो जाएगा, बीस हजार रुपये देगा, तो म्यूचुअल फंड कंपनी उसको क्या देगी? Correct, units, absolutely correct, brilliant. So, uh, uh, Vimal जाता है और बोलता है सर मेरे को है ना वन थाउजेंड यूनिट्स परचेस करना है, मेरे को है ना वन थाउजेंड यूनिट्स परचेस करना है। अब सुनना ध्यान से, फर्स्ट टू फिफ्टींथ जून में जिसने भी परचेस किया ना, तो वो एनएफओ पीरियड था and that was rupees ten per unit, वो एनएफओ पीरियड था and that was rupees ten per unit. अब क्या जिंदगी भर ये टेन पर यूनिट ही रहेगा क्या? क्या जिंदगी भर ये टेन पर यूनिट ही रहेगा क्या? बोलो बोलो, चल चल भाई। जब एनएफओ पीरियड था उसमें ये एनएफओ पीरियड में जिसको भी खरीदना है वो टेन पर यूनिट पे खरीदा, बट क्या ये लाइफ टाइम टेन पर यूनिट ही मिलने वाला है क्या? The answer is no. Can I से अब तो फ्लक्चुएशंस होगा, बराबर है। तो अब जब हमारा Vimal, Mister Vimal, when will he go to on twentieth June, when he goes to SK Mutual Fund to purchase these mutual funds, one thousand units जब परचेस करने को जाएगा तो कंपनी उसको बोलेगा yes we will sell it to you, Vimal will purchase it at what price, उसको बोलते हैं NAV. At what price उसको बोलते हैं NAV. Sir NAV, sir ये एनएवी क्या है? NAV is called as net asset value, the most important concept which we will be studying after the break. तो सर ये एनएवी क्या है? एनएवी अपन बोलेंगे price at which mutual fund, price at which open ended mutual fund units are bought and sold from the mutual fund company is called as net asset value. तो बॉस जब ये लोग जाएंगे ना म्यूचुअल फंड कंपनी के पास और बोलेंगे ना मेरे को वन थाउजेंड यूनिट्स परचेस करने का है, तो ये जब वन थाउजेंड यूनिट्स परचेस, अरे सुनो बाबा, जब ये लोग वन थाउजेंड यूनिट्स परचेस करेंगे ना विमल भाई, तो विमल भाई क्या रेट पे परचेस करेंगे?
at the NAV per unit. Sir ये NAV per unit क्या होता है? NAV means net asset value, price at which open-ended mutual fund units are bought and sold from the mutual fund company. तो सर ये कैसे अपन लोग, अ, कैलकुलेट करते हैं? अरे सब चीजें बताऊंगा बाबा, सब चीजें बताऊंगा। एक ब्रेक चाहिए या नहीं चाहिए मुझे बता दो। ब्रेक चाहिए तो पांच मिनट का ब्रेक लेंगे, नहीं चाहिए then in that case continue करेंगे, जैसा आप बोलो, बराबर है। सो, सो यहाँ पे अरे चलो will, will take, will take a five minute break. यहां पे मैं एंड कर रहा हूं। अब जब मैं नेक्स्ट, मेरा ब्रेक के बाद का सेशन फाइव मिनट्स रहेगा मैक्सिमम, डोंट वरी। जैसे मैं ये ब्रेक के बाद का सेशन स्टार्ट करूंगा ना, तब मैं स्टार्ट करूंगा आप लोगों को समझाने के साथ what exactly is NAV and how it is calculated, the most important fundamental which we are going to study in this topic. क्या आप तैयार हैं वो ये सीखने के लिए, समझने के लिए? देन लेट एक छोटा सा ब्रेक, मिलते हैं एक फाइव मिनट्स के ब्रेक के बाद, विद एन अजम्पशन दैट अब तक आपको सब चीज समझ गई होगी। Got it? चलो, see you all after a five minute break.